So hello everyone, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे ऑनलाइन यूट्यूब चैनल Biowala's पे। और इस वीडियो लेक्चर में हम स्टडी करने वाले हैं केमिस्ट्री। ठीक है, जैसा कि आप सभी को पता है कि Biowala's पर बहुत सारे वीडियोस जो हैं बायो के डल चुके हैं और अब से डेली बेसिस पर Biowala's पे आपको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, स्पेशली केमिस्ट्री में भी हम यहाँ पे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट करने वाले हैं। उसमें भी हम General Organic Chemistry के कुछ एक फंडामेंटल्स और कंसेप्ट को पहले हम स्टार्ट करेंगे ताकि आप सभी को केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो है बेस मालूम हो सके, जिसका यूज़ अपन आगे आने वाले जितने भी चैप्टर्स हैं, चाहे वो क्लास इलेवेंथ के चैप्टर हों चाहे वो क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर हों, कॉमनली उन सभी में General Organic Chemistry का यूज़ किया जाता है। तो हम स्टार्ट करने वाले हैं आज के लेक्चर को General Organic Chemistry के साथ। जैसा कि आपको दिख रहा है कि आज का टॉपिक हमारा क्या है, आज हम पढ़ने वाले हैं General Organic Chemistry के बारे में। देखिए, हम यहाँ पे General Organic Chemistry को शॉर्ट फॉर्म में GOC से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कुछ एक बेसिक फंडामेंटल्स के बारे में। ठीक है, तो देखिए GOC में हमें जिन जिन टॉपिक्स को वन बाय वन कवर करना है, पहले मैं आपको ये बता दूं कि हम यहाँ पे General Organic Chemistry में किन टॉपिक्स को और किस सीक्वेंस में स्टडी करने वाले हैं। तो देखिए, General Organic Chemistry में जो फर्स्ट टॉपिक हम जिसे आज के लेक्चर में स्टार्ट करने वाले हैं वो क्या है, ये होता है Electronic effect. क्या होता है, हम यहाँ पे GOC में ही electronic effect, different types of various type of electronic effect के बारे में स्टडी करेंगे। ठीक है, तो हमारा जो यहाँ पे फर्स्ट इंडिविजुअल टॉपिक होगा आज के लेक्चर का वो क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक इफेक्ट्स के बारे में हम यहाँ पे स्टार्ट करने वाले हैं। लेकिन Electronic effect के साथ साथ और कौन कौन से टॉपिक्स होंगे जिससे हम General Organic Chemistry में ही स्टडी करते हैं, पहले हम वो भी देख लेते हैं। देखिए, यहाँ पे Electronic effect के साथ साथ हम GOC में ही इंक्लूड करेंगे कौन सा टॉपिक, हम यहाँ पे एरोमेटिसिटी के बारे में भी स्टडी करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर Electronic effect के साथ साथ मैं आपको एरोमेटिसिटी, ठीक है, एरोमेटिसिटी के बारे में, जिसे हम हिंदी में परमाणुकता कहते हैं, तो हम इसके बारे में भी क्या करेंगे, डिटेल में स्टडी करेंगे। जो हमारा थर्ड टॉपिक होगा General Organic Chemistry का, वो क्या होगा, इसमें हम स्टडी करेंगे एसिडिक, हम यहाँ पे बात करेंगे एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ। तो हम यहाँ पे एसिडिक और बेसिक स्ट्रेंथ के बारे में भी क्या करेंगे, डिटेल में स्टडी करेंगे।
ठीक है,
वन मोर टाइम मैं आपको रिवाइज करवा दूं, हमने कहा कि हम यहाँ पे General Organic Chemistry में जो फर्स्ट टॉपिक इंक्लूड करेंगे या फिर जिसके बारे में स्टडी करेंगे वो क्या होगा, Electronic effect. सेकेंड हम स्टडी करेंगे एरोमेटिसिटी के बारे में। थर्ड हम पढ़ेंगे एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ के बारे में। ठीक है, इसके बाद देखिए हमारा जो फोर्थ टॉपिक होगा यहाँ पे General Organic Chemistry में, ये होगा रिएक्शन इंटरमीडिएट। हम यहाँ पर रिएक्शन इंटरमीडिएट के बारे में भी क्या करेंगे, डिटेल में स्टडी करेंगे, ठीक है।
ठीक है,
अब रिएक्शन इंटरमीडिएट को आप मोस्ट कॉमनली क्या कह सकते हैं, इसी रिएक्शन इंटरमीडिएट को आप रिएक्शन मैकेनिज्म भी कह सकते हैं, ठीक है। और रिएक्शन इंटरमीडिएट में हम स्पेशली किन किन टॉपिक को हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं, तो देखिए हमारे पास रिएक्शन इंटरमीडिएट जो होते हैं वो थ्री टाइप्स के गिवन होते हैं जिसके बारे में हमें स्टडी करना होता है। ये जो थ्री टाइप्स के जो रिएक्शन इंटरमीडिएट होते हैं ये कौन कौन से होते हैं, तो देखिए यहाँ पर जो फर्स्ट टाइप ऑफ इंटरमीडिएट जिसके बारे में हम यहाँ पे स्टडी करेंगे ये क्या है, ये है यहाँ पे कार्ब एनायन, ठीक है। तो हम यहाँ पे कार्ब एनायन के बारे में स्टडी करेंगे। आपको ये पता है कार्बन के ऊपर एनायन बोल रहे हैं तो नेगेटिव चार्ज आएगा, ठीक है। और इसके साथ साथ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कार्ब केटायन के बारे में। तो कार्ब एनायन और कार्ब केटायन दोनों ही क्या होते हैं, मैंने कहा ये रिएक्शन इंटरमीडिएट होते हैं। तो यहाँ पे कार्ब एनायन, यहाँ पे कार्ब एनायन को मैंने कार्बन पर नेगेटिव चार्ज से रिप्रेजेंट किया है, और यहाँ जो कार्ब केटायन की बात करें तो कार्बोकेटायन जो होते हैं यहाँ पे कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज से रिप्रेजेंट किया है। रिएक्शन इंटरमीडिएट में थर्ड जो इंटरमीडिएट जिसके बारे में हमें डिटेल में स्टडी करना है ये कौन सा होता है स्टूडेंट, ये होता है फ्री रेडिकल, ठीक है। हम यहाँ पे फ्री रेडिकल के बारे में भी स्टडी करेंगे। तो यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि हमने रिएक्शन इंटरमीडिएट या फिर रिएक्शन मैकेनिज्म कॉमनली इसे कह सकते हैं।
ठीक है, तो
रिएक्शन इंटरमीडिएट में हम थ्री टॉपिक्स के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। जो फर्स्ट होगा वो होगा कार्ब एनायन, सेकेंड होगा कार्बोकेटायन और थर्ड हम बात करेंगे फ्री रेडिकल का, ठीक है। अब देखिए इसके बाद General Organic Chemistry में ही इन चारों टॉपिक्स के बाद जो हम लास्ट टॉपिक यहाँ पे इंक्लूड कर रहे हैं ये है टॉटोमेरिज्म, ठीक है। हम यहाँ पे टॉटोमेरिज्म के कंसेप्ट भी हम यहाँ पे डिटेल में स्टडी करेंगे। तो आपने यहाँ पर क्या देखा कि General Organic Chemistry में हम स्पेशली किन किन टॉपिक्स को स्टडी करने वाले हैं।
ठीक है,
तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो आज का जो लेक्चर है, आज हम Electronic effect के बारे में कुछ एक बेसिक बातें, कुछ एक इंट्रोडक्टिव जो पॉइंट होते हैं वो स्टडी करेंगे। इसी में ही हमें एरोमेटिसिटी के बारे में स्टडी करना होता है, एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ के बारे में भी स्टडी करना होता है, रिएक्शन इंटरमीडिएट जिसमें हमने थ्री टाइप्स के कार्ब एनायन, कार्बोकेटायन और रेडिकल की बात की, तो हमने यहाँ पर देखा कि थ्री टाइप्स के रिएक्शन इंटरमीडिएट को भी हमें यहाँ पे स्टडी करना है।
और फ्री
जो यहाँ पे फिफ्थ हमारा टॉपिक होगा General Organic Chemistry का, ये क्या होगा, टॉटोमेरिज्म होगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को, और इस लेक्चर में हम यहाँ पे डिटेल में स्टडी करेंगे कि Electronic effect क्या होते हैं। तो अब हम यहाँ पे किस टॉपिक को स्टार्ट करने वाले हैं, हमारा फर्स्ट टॉपिक है Electronic effect, ठीक है।
ठीक है,
तो हम यहाँ पे Electronic effect के बारे में स्टडी करने वाले हैं, ठीक है। तो हमारा टॉपिक क्या है, हमारा टॉपिक है Electronic effect. Electronic effect को पहले हम ये समझते हैं कि इसको हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, मतलब हम इसका डेफिनेशन समझते हैं कि Electronic effect होता क्या है।
देखिए, तो जनरली हम Electronic effect को डिफाइन करते हैं कैसे, तो ये कहा जाता है कि the effect which is exerted और which is arised by the electron, ठीक है, and these electrons may be sigma electron and it may be pi electron. मैंने क्या बोला कि ऐसे इफेक्ट को ऐसे इफेक्ट को हम Electronic effect कहते हैं जो एराइज कहाँ से होता है, मैंने कहा वो सिग्मा इलेक्ट्रॉन या फिर पाई इलेक्ट्रॉन से एराइज होते हैं और इस तरह के इफेक्ट को हम यहाँ पे Electronic effect कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं बोल रहा हूँ कि ऐसा इफेक्ट, मैंने कहा ऐसा effect which is exerted by, ठीक है, मैंने कहा the effect which is exerted या you can say here it is arised by, ठीक है, it is arised by electron. तो इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उससे एराइज होने वाले जो इफेक्ट हैं हम यहाँ पर Electronic effect में बात करेंगे। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो कौन कौन से हो सकते हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है, मैंने आपको बोला कि ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे सिग्मा इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं और ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पाई इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए कि सिग्मा इलेक्ट्रॉन और पाई इलेक्ट्रॉन दोनों की बात कर रहे हैं। तो एक और बार हम इसके डेफिनेशन को स्टडी कर लेते हैं। तो मैंने आपको डिफाइन कैसे किया Electronic effect को, कि इस इफेक्ट को हम डिफाइन कर सकते हैं कि ये वो इफेक्ट है जो एराइज कहाँ से होता है या किसके थ्रू होता है। मैंने कहा ये इलेक्ट्रॉन के थ्रू एराइज होता है और ये इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो सिग्मा इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं और पाई इलेक्ट्रॉन भी हो सकते हैं। तो हमने यहाँ पर इसके डेफिनेशन के बारे में क्या किया, स्टडी किया, ठीक है। तो देखिए अब मैं आपको यहाँ पे कुछ एक बेसिक बातें इसी Electronic effect में ऐड करने वाला हूँ। मैं अब आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ कि स्पेशली स्टूडेंट अगर हम किसी भी केमिकल रिएक्शन की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, अगर हम किसी भी केमिकल रिएक्शन की बात करते हैं तो केमिकल रिएक्शन के कितने पार्ट्स होते हैं, तो पहले हम इसको समझ लेते हैं, राइट। तो अब देखिए अब हम स्टार्ट करने वाले हैं कुछ एक बेसिक बातें केमिकल रिएक्शन के रिगार्डिंग। आपको ये पता है कि किसी भी रिएक्शन के टू पार्ट्स होते हैं या फिर ये कह सकते हैं कि दो हिस्से होते हैं। एक पार्ट जो होता है उसको हम रिएक्टेंट कहते हैं और एक पार्ट जो होता है उसको हम प्रोडक्ट कहते हैं। रिएक्टेंट को हम लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं, प्रोडक्ट को हम राइट हैंड साइड लिखते हैं, ठीक है। इन सभी बेसिक बातों के बारे में आपको पता भी होगा, लेकिन चूंकि हम यहाँ पे General Organic Chemistry को बिल्कुल ज़ीरो लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपका लेवल भी ज़ीरो है। फिर धीरे धीरे इस लेवल को हम advance I I T J E E NEET तक ले जाने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने आपको क्या कहा कि अगर हम किसी भी केमिकल रिएक्शन की अगर बात करते हैं तो उसके दो हिस्से होते हैं, टू पार्ट्स होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे ये जानते हैं हमारा जो बेसिक कंसेप्ट क्या है। हमारा बेसिक कंसेप्ट है कि if I specially talk about any kind of chemical reaction, तो किसी भी अगर हम केमिकल रिएक्शन की बात करते हैं तो इसके कितने पार्ट्स होते हैं आप सभी को पता भी है इसके बारे में।
इसके टू पार्ट्स होते हैं। और ये टू पार्ट्स कौन कौन से होते हैं, तो मैंने कहा ये जो टू पार्ट्स होते हैं इसमें से हम फर्स्ट पार्ट कंसीडर करते हैं कौन सा, रिएक्टेंट होता है। कौन सा होता है, रिएक्टेंट होता है। और जो नेक्स्ट पार्ट होता है वो कौन सा होता है, प्रोडक्ट वाला पार्ट होता है। आप ये जानते हैं कि इस रिएक्टेंट वाले पार्ट को हम किस तरफ लिखते हैं, मैंने कहा रिएक्टेंट वाले पार्ट को हम लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं। और ये जो प्रोडक्ट वाला पार्ट होता है इसको हम कहाँ लिखते हैं, मैंने कहा इस प्रोडक्ट वाले पार्ट को हम राइट हैंड साइड लिखते हैं। ठीक है, तो आपको ये पता होना चाहिए। मैंने आपको क्या बोला कि किसी भी केमिकल रिएक्शन के टू पार्ट्स होते हैं, रिएक्टेंट वाले पार्ट को हम लेफ्ट हैंड साइड लिखते हैं और प्रोडक्ट वाला पार्ट जो होता है वो हम राइट हैंड साइड लिखते हैं। और ये जो रिएक्टेंट वाला जो पार्ट होता है इसको भी हम फर्दर टू कंपोनेंट्स में डिवाइड करते हैं। ठीक है, ये जो रिएक्टेंट वाला पार्ट होता है इसको भी हम फर्दर टू कंपोनेंट में डिवाइड करते हैं। तो मैं ये आपको क्यों बता रहा हूँ, मेरा पर्पस क्या है, क्योंकि किसी भी केमिकल रिएक्शन को समझने के लिए आने वाले जितने भी टॉपिक्स हैं, आने वाले जितने भी चैप्टर्स हैं, उसमें हम वेरियस टाइप के केमिकल रिएक्शन के बारे में स्टडी करेंगे। लेकिन केमिकल रिएक्शन को समझने से पहले उसके कुछ एक बेसिक पार्ट्स के बारे में आपको पता होना चाहिए कि रिएक्शन में इन्वॉल्व होने वाले स्पीसीज़ को हम कैसे डिफाइन करें। ठीक है, अब देखिए, अब हम यहाँ पे केमिकल रिएक्शन में जो रिएक्टेंट वाला जो पार्ट मैंने आपको कहा कि इसके टू कंपोनेंट होते हैं, तो उसके बारे में हम स्टडी करने वाले हैं। तो देखिए, अगर हम रिएक्टेंट के फर्स्ट कंपोनेंट की अगर बात करें तो इसे क्या कहा जाता है, इसे कहा जाता है सबस्ट्रेट। आप सभी को पता है इसे क्या कहते हैं, सबस्ट्रेट कहते हैं। सबस्ट्रेट को मैंने यहाँ पर एस से रिप्रेजेंट किया है और इसी रिएक्टेंट का जो सेकेंड जो कंपोनेंट होता है उसे हम कहते हैं रिएजेंट। क्या कहते हैं, रिएजेंट कहते हैं। वन मोर टाइम हम देख लेते हैं कि मैंने कहा ये जो रिएक्टेंट का जो फर्स्ट कंपोनेंट जिसे मैंने यहाँ पर एस से रिप्रेजेंट किया है, ये क्या होता है, ये होता है सबस्ट्रेट। क्या होता है, ये सबस्ट्रेट होता है। ठीक है, और ये जो रिएक्टेंट का नेक्स्ट सेकेंड कंपोनेंट जो है जिसे मैंने यहाँ पे आर से रिप्रेजेंट किया है, ये क्या होता है, ये यहाँ पर होता है रिएजेंट। क्या होता है, रिएजेंट होता है। अब मैं आपको पहले ये बता दूं कि ये सबस्ट्रेट क्या होता है और ये रिएजेंट क्या होता है। तो सबस्ट्रेट को आप कैसे डिफाइन कर सकते हैं कि substrate is the part of the reactant, is that part of the reactant which is being attacked. ठीक है, which is being attacked मतलब ये एक ऐसा पार्ट होता है रिएक्टेंट का जिस पर अटैक होता है। ठीक है, तो it is being attacked. तो आप सिंपली ये कह सकते हैं ये एक ऐसा स्पीसीज है, एक ऐसा कंपोनेंट है रिएक्टेंट का which is being attacked, जिस पर क्या होता है, अटैक किया जाता है, ठीक है। अब देखिए, अब हम बात करते हैं यहाँ पे रिएजेंट को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो reagent is that part of the reactant which attack. मैंने कहा सबस्ट्रेट पर तो अटैक होता है, सबस्ट्रेट एक ऐसा स्पीसीज है जिस पर अटैक किया जाता है, लेकिन रिएजेंट क्या होता है, तो ये रिएक्टेंट का ऐसा पार्ट होता है जो अटैक करता है। तो ये क्या, इसको हम कैसे डिफाइन कर सकते हैं, तो ये अटैक करता है, ठीक है, ये अटैक करता है और इस पे अटैक किया जाता है, राइट। तो आपको इस फंडामेंटल के बारे में पता भी होगा। वन मोर टाइम मैंने इसको रिवाइज कर दिया है क्योंकि हम बिल्कुल बेसिक लेवल से सभी बातों को रिवाइज करने वाले हैं। अब देखिए, अब यहाँ पे मैंने आपको सबस्ट्रेट और रिएजेंट के बारे में बताया। अब हम ये इमेजिन करके चलते हैं कि जैसे ही इस रिएजेंट ने क्या किया होगा, इस सबस्ट्रेट पर अटैक किया होगा, तो इसके बाद जो है क्या पॉसिबिलिटी है कि जब रिएजेंट अटैक करता है सबस्ट्रेट पे, तो देखिए जैसे ही अटैक करता है तो यहाँ पे किसका फॉर्मेशन होने वाला है, मैंने कहा इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन होता है। किसका, मैंने कहा यहाँ पर इंटरमीडिएट क्या हो जाता है, फॉर्म हो जाता है। अब ये इंटरमीडिएट क्या होता है, मैं आपको इंटरमीडिएट को समझाने के लिए ये कह सकता हूँ कि कभी कभी क्या होता है कि इस इंटरमीडिएट को हम क्या कर पाते हैं, कभी कभी हम इस इंटरमीडिएट को डिटेक्ट कर पाते हैं और सम टाइम इस इंटरमीडिएट को डिटेक्ट नहीं भी कर पाते हैं, ठीक है। तो मैंने कहा ये जो इंटरमीडिएट वाला जो स्टेज होता है जब रिएजेंट सबस्ट्रेट पे अटैक करता है तो सम टाइम हम इस इंटरमीडिएट को क्या कर पाते हैं, डिटेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। लेकिन सम टाइम हम इसको डिटेक्ट नहीं भी कर पाते हैं। क्यों? क्योंकि ये बहुत शॉर्ट लिव्ड होता है। क्या होता है, मैंने कहा ये जो है बहुत शॉर्ट लिव्ड हो सकता है, या फिर ये कहें कि ये बहुत ज़्यादा हाईली अनस्टेबल हो सकता है, ठीक है। ये हाईली अनस्टेबल भी हो सकता है, हाईली अनस्टेबल हो सकता है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि ये शॉर्ट लिव्ड हो सकता है, ठीक है। और due to the short lived and highly unstable in nature, ये इंटरमीडिएट को हम समटाइम डिटेक्ट नहीं भी कर पाते हैं, ठीक है। तो इंटरमीडिएट से चूँकि हम ये कह रहे हैं कि बहुत ही कम समय के लिए होता है, शॉर्ट लिव्ड होता है, तो इससे किसका फॉर्मेशन होगा, इंटरमीडिएट से अब प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा। किसका फॉर्मेशन होगा, मैंने कहा यहाँ पर प्रोडक्ट का फॉर्मेशन हो जाएगा, इसे मैंने यहाँ पर P से रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है। तो आपने यहाँ पर समझा कि किस तरह से कोई भी केमिकल रिएक्शन होता है और इसको हम समझ सकते हैं। हालांकि हम यहाँ पे Electronic effect की बात कर रहे थे, लेकिन Electronic effect को समझने से पहले मैंने आपको केमिकल रिएक्शन के बारे में और केमिकल रिएक्शन के कितने पार्ट्स होते हैं, रिएक्टेंट और प्रोडक्ट के बारे में बताया, और रिएक्टेंट में भी जो ये रिएजेंट और सबस्ट्रेट वाला पार्ट होता है किस तरह से वो अटैक करते हैं, हमने इन सभी चीज़ों के बारे में स्टडी किया। अब देखिए, अब मैं आपको बताने वाला हूँ क्या कि हमने जो यहाँ पर रिएजेंट स्टडी किया है, ठीक है, हमने यहाँ पर रिएजेंट के बारे में स्टडी किया जो कि क्या करता है, अटैक करता है। इस पर अटैक होता नहीं है, ये अटैक करने वाले स्पीसीज होते हैं। तो अगर रिएजेंट अटैक करता है तो इसे भी हम फर्दर टू कैटेगरी में स्टडी करते हैं। कितने कैटेगरी में? इस रिएजेंट को भी हम टू कैटेगरी में स्टडी कर सकते हैं। ये कैटेगरी कौन कौन से होते हैं? तो देखिए, जो फर्स्ट कैटेगरी होता है रिएजेंट का, जो फर्स्ट कैटेगरी होता है इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोफाइल। क्या कहते हैं? तो रिएजेंट जो है वो इलेक्ट्रोफाइल भी हो सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि ये इलेक्ट्रोफाइल क्या होते हैं, इसका डेफिनेशन हम देखेंगे, लेकिन पहले मैं आपको उन कैटेगरी को नेमिंग कर देता हूं कि कौन कौन से कैटेगरी की हम यहाँ पे बात कर रहे हैं। रिएजेंट जो होता है उसको फर्दर टू कैटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट कैटेगरी मैंने लिया है यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल, ठीक है, और जो सेकेंड कैटेगरी होता है ये क्या होता है, सेकेंड कैटेगरी यहाँ पर होता है न्यूक्लियोफाइल। क्या होता है यहाँ पर? न्यूक्लियोफाइल होता है। तो अब देखिए, मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर सकता हूँ कि ये जो इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है और न्यूक्लियोफाइल क्या होता है। अब हम इसके बारे में डिटेल में स्टडी करने वाले हैं कि इलेक्ट्रोफाइल को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, न्यूक्लियोफाइल कौन से स्पीसीज होते हैं। तो चलिए इसको समझते हैं डिटेल में। तो देखिए, इलेक्ट्रोफाइल जो होता है इसको हम किस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, पहले हम ये समझ लेते हैं। इलेक्ट्रोफाइल को ई पॉजिटिव से रिप्रेजेंट करते हैं और ये जो न्यूक्लियोफाइल वाले जो स्पीसीज होते हैं इसको हम एन you negative से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो मैंने सिंबल के बारे में बताया। अब देखिए, इलेक्ट्रोफाइल को हम समझने की कोशिश करते हैं। इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? तो ये इलेक्ट्रोफाइल जो भी स्पीसीज इलेक्ट्रोफाइल नेचर के होते हैं, इसके लिए ये कहा जाता है कि ये क्या होते हैं, मैंने कहा ये इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। कैसे होते हैं? मैंने कहा ये इलेक्ट्रोफाइल जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं। और डेफिशिएंट का मीनिंग आप जानते हैं, ऐसे स्पीसीज जिनके पास किसकी कमी हो, मैंने कहा यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं, इलेक्ट्रोफाइल कहते हैं। अगर इसके पास, अगर इस स्पीसीज के पास इलेक्ट्रॉन की कमी है तो इसको रिक्वायरमेंट किसकी है, इलेक्ट्रॉन चाहिए इसको, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये कह सकते हैं कि इलेक्ट्रोफाइल ऐसे स्पीसीज होते हैं which love negative charge. ये किसको लव करते हैं? मैंने कहा ये नेगेटिव चार्ज को क्या करते हैं, मैंने कहा ये जो नेगेटिव चार्ज होते हैं उसको क्या करते हैं, लव करते हैं। इसको क्या पसंद है इलेक्ट्रोफाइल को? इलेक्ट्रोफाइल को नेगेटिव चार्ज पसंद है। तो इसको हम लव टर्म क्यों यूज़ कर रहे हैं, तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो इलेक्ट्रोफाइल में ये जो फाइल टर्म होता है इसका मीनिंग क्या होता है, फाइल टर्म का मीनिंग होता है यहाँ पे To love. क्या होता है इसका मीनिंग? टू लव होता है। और ये किसको लव करते हैं? तो ये इलेक्ट्रो का मीनिंग क्या होता है? इलेक्ट्रो का मीनिंग होता है इलेक्ट्रॉन। तो ऐसे स्पीसीज इलेक्ट्रोफाइल होते हैं जो लव किसको करते हैं? इलेक्ट्रॉन को करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि ये ऐसे स्पीसीज होते हैं जिनके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, ये तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, तो इसको चाहिए क्या? इसको नेगेटिव चार्ज जो है इलेक्ट्रॉन चाहिए, ठीक है। तो मैंने आपको समझाया कि इलेक्ट्रोफाइल किसे हम कह सकते हैं, इसके डेफिनेशन के बारे में हमने डिटेल में स्टडी किया। अब मैं आपको बताने वाला हूं कि न्यूक्लियोफाइल क्या होता है। न्यूक्लियोफाइल के बारे में हमने बस यहाँ पर ये देखा है कि इसको हम एन you negative से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसके सिंबल के बारे में हमने देखा, ठीक है। अब देखते हैं कि इसको हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं। तो न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं स्टूडेंट, ऐसे स्पीसीज होते हैं, न्यूक्लियोफाइल ऐसे स्पीसीज होते हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, जो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। कैसे होते हैं? जो इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन रिच जो स्पीसीज होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? न्यूक्लियोफाइल कहते हैं। वन मोर टाइम आप यहाँ पे देख सकते हैं केयरफुली कि इलेक्ट्रोफाइल के लिए मैंने कहा कि ये तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, लेकिन न्यूक्लियोफाइल क्या होते हैं? इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। इलेक्ट्रॉन रिच कहने का मतलब है कि इसके पास इलेक्ट्रॉन सफिशिएंट अमाउंट में है, बहुत ज़्यादा है, इलेक्ट्रॉन की कोई कमी नहीं है, ठीक है। तो अब अगर इलेक्ट्रॉन की कमी नहीं है, मतलब नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन की इसके पास कोई कमी नहीं है, तो इसको अब चाहिए क्या? मतलब अब ये जो स्पीसीज होता है ये लव किसको करेगा, ठीक है। ये लव करता है किसको? मैंने कहा ये पॉजिटिवली चार्ज जो स्पीसीज होते हैं इसको क्या चाहिए? इसको अब पॉजिटिव चार्ज चाहिए, ठीक है। एक और बार हम इसको समझ लेते हैं अच्छे से। मैंने आपको बोला कि फाइल का मीनिंग क्या होता है? फाइल का मीनिंग होता है यहाँ पे लव करना, ठीक है। और ये अब लव किसको कर रहा है? तो न्यूक्लियोफाइल ऐसे स्पीसीज होते हैं जो पॉजिटिव चार्ज को क्या करते हैं? लव करते हैं। तो इसको क्या चाहिए होता है? इसको पॉजिटिव चार्ज चाहिए होता है। क्यों? क्योंकि इसके पास नेगेटिवली चार्ज इलेक्ट्रॉन तो ऑलरेडी है, सफिशिएंट अमाउंट में है, इसके पास इलेक्ट्रॉन की कोई कमी नहीं है, तो इसको क्या चाहिए? इसको पॉजिटिव चार्ज चाहिए। जबकि हमने इलेक्ट्रोफाइल में देखा कि इलेक्ट्रोफाइल स्पीसीज ऐसे होते हैं जिसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है और इसको क्या चाहिए होता है? मैंने कहा इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, नेगेटिवली चार्ज स्पीसीज चाहिए होता है। लेकिन न्यूक्लियोफाइल के पास जो है कमी किसकी है? पॉजिटिव चार्ज की है। ज़्यादा कौन है? मैंने कहा यहाँ पे इलेक्ट्रॉन तो इसके पास सफिशिएंट अमाउंट में है, चाहिए क्या इसको? पॉजिटिव चार्ज चाहिए। तो मैंने आपको बताया कि किसी भी केमिकल रिएक्शन में जो रिएक्टेंट का पार्ट, जो रिएजेंट होता है, उसको टू कैटेगरी में हम डिवाइड कर सकते हैं। और ये दोनों कैटेगरी कौन कौन से होते हैं? तो मैंने कहा reagent may be electrophile, it may be nucleophile. तो इसका नेचर जो है रिएजेंट का दोनों ही तरह का हो सकता है।
और इन्हीं सभी फंडामेंटल्स को यूज़ किया जाता है किसी भी केमिकल रिएक्शन को समझाने के लिए, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में स्टडी किया। चूँकि हमारा टॉपिक क्या था, चूँकि हमारा टॉपिक यहाँ पे Electronic effect था, तो अब हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं कि इस Electronic effect में स्टूडेंट हमें क्या क्या और किस किस टाइप्स या फिर कौन कौन से various type of electronic effect को one by one in a sequence में हमें स्टडी करना है, ठीक है। तो देखिए मैं आपको यहाँ पर अगेन बताने वाला हूँ कि हम यहाँ पे स्पेशली क्या देखेंगे कि ये जो Electronic effect हैं, इस Electronic effect में हम कौन कौन से इफेक्ट की मेनली बात करेंगे, ठीक है। तो Electronic effect, Electronic effect के डेफिनेशन के बारे में मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, तो हम यहाँ पे डेफिनेशन के बारे में स्टडी नहीं करेंगे। मैं आपको यहाँ बताने वाला हूँ कि इस General Organic Chemistry में हम कौन कौन से इफेक्ट के बारे में वन बाय वन स्टडी करते हैं। देखिए जो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे स्टडी करते हैं Electronic effect में, फर्स्ट Electronic effect हम पढ़ेंगे यहाँ पर Inductive effect. क्या पढ़ेंगे? मैं आपको बताऊंगा Inductive effect के बारे में, ठीक है। Inductive effect के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। और Inductive effect को यहाँ पर आई से रिप्रेजेंट किया जाता है इस तरह से, ठीक। तो Electronic effect में हमारा जो फर्स्ट टॉपिक होगा वो क्या होगा, Inductive effect. और इसे किस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं, इसे यहाँ पे आई से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। जो हमारा सेकेंड टाइप का Electronic effect जो होगा, जिसके बारे में हमें डिटेल में स्टडी करना है, ये कौन सा होता है, तो मैंने कहा इसे हम कहते हैं मीजोमेरिक इफेक्ट। कौन सा इफेक्ट होता है, इसे हम यहाँ पर मीजोमेरिक इफेक्ट कहते हैं। और इस मीजोमेरिक इफेक्ट को यहाँ पर एम से रिप्रेजेंट करते हैं। किससे करते हैं, एम से रिप्रेजेंट करते हैं। मैं आपको यहाँ बता दूं कि इसी मीजोमेरिक इफेक्ट जिसे हमने यहाँ पर एम से रिप्रेजेंट किया है, इसी को हम और क्या कह सकते हैं, इसी को हम यहाँ पर रेजोनेटिंग इफेक्ट भी कहते हैं। क्या कहते हैं, इसी मीजोमेरिक इफेक्ट को यहाँ पर रेजोनेटिंग इफेक्ट कहते हैं, जिसको हम यहाँ पर कैपिटल आर से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो मैं आपको मीजोमेरिक इफेक्ट या फिर आप इसे कह सकते हैं रेजोनेटिंग इफेक्ट, इसके बारे में हम क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। लेकिन इस रेजोनेटिंग इफेक्ट में भी हम एक स्पेशल टाइप के फिनोमिना के बारे में स्टडी करेंगे डिटेल में। इसे क्या कहते हैं, इसे हम रेजोनेंस कहते हैं। आप सभी को पता होगा कि रेजोनेंस के बारे में आप सभी ने जो है लोअर क्लासेस में स्टडी किया होगा, इसके डेफिनेशन के बारे में देखा होगा। लेकिन हम यहाँ पे बहुत सारे फंडामेंटल, बहुत सारे स्ट्रक्चर और उसके एग्जाम्पल्स को डिटेल में स्टडी करेंगे। तो सेकेंड टाइप का जो Electronic effect था हमने देखा, ये क्या है, ये है मीजोमेरिक इफेक्ट, जिसे एम से रिप्रेजेंट करते हैं और यहाँ पर इसे रेजोनेटिंग इफेक्ट भी कह सकते हैं। और एक फिनोमिना, एक इवेंट के बारे में स्टडी करना होता है जिसे हम क्या कहते हैं, रेजोनेंस कहते हैं। Electronic effect में जो नेक्स्ट इफेक्ट जो कि हमें स्टडी करना है ये कौन सा है, सीधे आते हैं इस पे।
देखिए यहाँ पर मैं आपको किसके बारे में बताऊंगा, नेक्स्ट टाइप का जो Electronic effect जिसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे, ये क्या होगा, ये होगा हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट। क्या होगा, हम यहाँ पे हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट के बारे में भी डिटेल में क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। अगर हम हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट की बात करते हैं स्टूडेंट, तो हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट को यहाँ पर एच सी से रिप्रेजेंट किया जाता है। किससे, मैंने कहा यहाँ पर एच सी से इसको रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, अब देखिए, अब हमने यहाँ पे थ्री टाइप्स के Electronic effect के बारे में स्टडी कर लिया है। हमारा जो लास्ट टाइप का Electronic effect जिससे हमें यहाँ पे स्टडी करना है वो क्या होता है, we will study about the electromeric effect. ठीक है, हम यहाँ पे इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट के बारे में भी डिटेल में क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। इस इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, इस इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट को हम यहाँ पे कैपिटल ई से रिप्रेजेंट करते हैं।
मैंने कहा।
ठीक है, तो आपने यहाँ पर देखा various type of electronic effect जिसे हमें वन बाय वन स्टडी करना है। मैं आने वाले लेक्चर्स में, मतलब अपकमिंग लेक्चर में, मैं इन डिटेल किसकी बात करूंगा, मैं यहाँ पे Inductive effect के बारे में आपको फर्स्ट ऑफ ऑल बताऊंगा। जब Inductive effect फिनिश हो जाएगा तो हम रेजोनेंस के बारे में, मीजोमेरिक इफेक्ट या रेजोनेटिंग इफेक्ट के बारे में स्टडी करेंगे। उसके बाद थर्ड टाइप का जो इफेक्ट हम स्टडी करेंगे वो होता है हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट, और जो फोर्थ इफेक्ट होगा वो हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट, जिसे यहाँ पर कैपिटल ई से रिप्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, इन सभी चीज़ों के साथ आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये जो हमने फोर टाइप्स के Electronic effect लिए हैं, तो आपको स्टार्टिंग के जो थ्री इफेक्ट इफेक्ट दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, मैंने कहा अगर हम स्टार्टिंग के थ्री इफेक्ट की बात करें, मतलब हम Inductive effect की बात करेंगे, मीजोमेरिक इफेक्ट की बात करेंगे और हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट की बात करेंगे, तो ये जो स्टार्टिंग के तीनों इफेक्ट होते हैं स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, इन तीनों ही इफेक्ट को, these all three effect are known as permanent effect. क्या कहते हैं इसे, इसे हम यहाँ पे परमानेंट इफेक्ट कहते हैं। ये किस तरह के इफेक्ट होते हैं, ये परमानेंट इफेक्ट कहलाते हैं। लेकिन स्पेशली अगर हम ये लास्ट इफेक्ट की बात करें जिसे इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट कहते हैं, तो ये क्या होता है, इस इफेक्ट को टेम्पररी इफेक्ट कहा जाता है। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इस इफेक्ट को यहाँ पे टेम्पररी इफेक्ट कहते हैं। तो इन सभी चीज़ों के बारे में हमें डिटेल में स्टडी करना है। तो आज के लेक्चर में तो हमने केवल एक इंट्रोडक्टिव बातें ही की, इंट्रोडक्शन के बारे में देखा कि केमिकल रिएक्शन क्या होता है, Electronic effect क्या होते हैं, इसके वेरियस टाइप्स के बारे में बताया, General Organic Chemistry में हम कौन कौन से टॉपिक्स के बारे में स्टडी करते हैं, हम इन सभी चीज़ों को कलेक्टिवली आज के लेक्चर में स्टडी किए। कल के लेक्चर में हम क्या देखेंगे, हम यहाँ पे Inductive effect के बारे में डिटेल में क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। तो चलिए हमने इस लेक्चर में जो जो पढ़ा है उसको एक और बार रिवाइज कर लेते हैं। देखिए, मैंने आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या कहा, मैंने आपको फर्स्ट ऑफ ऑल कहा कि General Organic Chemistry में हमें कौन कौन से टॉपिक को डिस्कस करना है। तो हम यहाँ पे बात करेंगे Electronic effect के बारे में, एरोमेटिसिटी के बारे में डिस्कस करते हैं, एसिडिक एंड बेसिक स्ट्रेंथ के बारे में हमें बात करना होगा, रिएक्शन इंटरमीडिएट जो कि थ्री टाइप्स के होते हैं, कार्ब एनायन, कार्बोकेटायन और फ्री रेडिकल के बारे में स्टडी करना होता है। लास्ट टॉपिक जो General Organic Chemistry का होगा वो क्या होगा, टॉटोमेरिज्म के बारे में भी हम डिटेल में स्टडी करेंगे। इसके बाद देखिए हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है General Organic Chemistry का वो क्या है, ये है Electronic effect. Electronic effect को मैंने यहाँ पे बताया, इसका डेफिनेशन बताया आपको कि the effect which is exerted और arise by the electron and this electron may be sigma electron, it may be the pi electron. तो ऐसा इफेक्ट जो सिग्मा इलेक्ट्रॉन पाई इलेक्ट्रॉन के द्वारा अराइज होते हैं उसको हम Electronic effect कहते हैं। फिर मैंने आपको इसके डेफिनेशन को बताने के बाद इसके केमिकल रिएक्शन के बारे में बताया कि केमिकल रिएक्शन के टू पार्ट हो सकते हैं, इसके टू कंपोनेंट हो सकते हैं, रिएक्टेंट हो सकता है और प्रोडक्ट हो सकता है। रिएक्टेंट को लेफ्ट साइड हम रिप्रेजेंट करते हैं, प्रोडक्ट को हम राइट साइड रिप्रेजेंट करते हैं। अब हमने एटिपिकल केमिकल रिएक्शन के बारे में स्टडी किया। हमने यहाँ पर देखा कि अगर हम सबस्ट्रेट की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ पे रिएक्टेंट के मैंने बताया कि रिएक्टेंट में भी यहाँ पे टू कंपोनेंट होते हैं, ठीक है, कितने होते हैं, टू कंपोनेंट होते हैं। तो रिएक्टेंट में जो फर्स्ट कंपोनेंट है ये होता है सबस्ट्रेट, ये एक ऐसा स्पीसीज है जिस पर अटैक होता है, which is being attacked. लेकिन अगर हम रिएजेंट की बात करें, जिसे मैंने यहाँ पे आर से रिप्रेजेंट किया है, तो ये क्या है, ये एक ऐसा स्पीसीज है जो कि अटैक करता है, ठीक है। इसके बाद जैसे ही यहाँ पे रिएजेंट अटैक करता है सबस्ट्रेट पे, तो इससे क्या फॉर्म होता है, इससे जो है शॉर्ट लिव्ड और हाईली अनस्टेबल इंटरमीडिएट फॉर्म होता है। कभी कभी हम इसको डिटेक्ट कर पाते हैं और कभी कभी ये बहुत कम टाइम के लिए होता है तो इसको डिटेक्ट नहीं भी कर पाते हैं, ठीक है। और इससे किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, इससे हमारा प्रोडक्ट फॉर्म हो जाएगा। लेकिन उसके बाद हमने ये डिस्कस किया स्टूडेंट कि ये जो रिएजेंट होते हैं उसको भी फर्दर टू कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। फर्स्ट हो सकता है यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल, सेकंड हो सकता है न्यूक्लियोफाइल। इन दोनों के डेफिनेशन के बारे में स्टडी किया। इलेक्ट्रोफाइल जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं, न्यूक्लियोफाइल जो होते हैं वो पॉजिटिवली चार्ज जो भी स्पीसीज होते हैं उसको लव करते हैं, ये इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। ये क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन रिच होते हैं। अब देखिए उसके बाद मैंने आपको बताया कि जो हमारा फर्स्ट टॉपिक है Electronic effect, जिसके डेफिनेशन के बारे में हमने ऑलरेडी स्टडी कर लिया था। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे कि Electronic effect में भी हमें किन किन वेरियस टाइप्स के बारे में सीक्वेंस में डिटेल से स्टडी करना है। देखिए यहाँ पर Inductive effect के बारे में, जैसे हमने यहाँ पे प्लस आई से रिप्रेजेंट किया है उसके बारे में स्टडी करना है। मीजोमेरिक इफेक्ट जिसे हमने यहाँ पे कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया है, मीजोमेरिक इफेक्ट को रेजोनेटिंग इफेक्ट भी कहते हैं। इसी में हम एक फिनोमेना के बारे में स्टडी करते हैं जो कि रेजोनेंस होता है। उसके बाद हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट जिसे हम एच सी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और इसके साथ साथ इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट जिसे यहाँ पर कैपिटल ई से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो इन चारों ही इफेक्ट के बारे में वन बाय वन हमें क्या करना है, डिटेल में स्टडी करना है। अब देखिए, मैंने आपको बताया कि ये जो Inductive effect है, मीजोमेरिक इफेक्ट है और हाइपर कॉन्जुगेटिंग इफेक्ट है, ये परमानेंट इफेक्ट होते हैं। जबकि ये जो लास्ट कैटेगरी आपने देखा इलेक्ट्रोमेरिक इफेक्ट का, जिसे हमने यहाँ पे कैपिटल ई से रिप्रेजेंट किया, ये यहाँ पर टेम्पररी इफेक्ट होते हैं। तो आज के लेक्चर में हमने इन सभी बेसिक बातों को देखा और कल का लेक्चर क्या होगा, कल का लेक्चर हम स्टडी करेंगे, उसमें स्पेशली Inductive effect के बारे में डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि उसके कितने टाइप्स होते हैं, how we can define the inductive effect, हम वेरियस एग्जाम्पल, बहुत सारे एप्लीकेशंस भी डिस्कस करेंगे। सो वीडियो लेक्चर को एंड करते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।